नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditainchachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 2024 में माघ मास में कब है सकट चौथ, इसका शुभ मुहूर्त कब है और पूजा विधि और महत्व भी हम बताएंगे। माघ माह की संकष्टी चतुर्थी इस साल की पहली बड़ी चौथ होगी। इसे सकट चौथ व्रत कहते हैं। पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि पर सकट चौथ का व्रत रखा जाता है। इस व्रत को सकट चौथ के अलावा संकष्टी चतुर्थी, तिलकुट, माघ चतुर्थी के नामों से जाना जाता है। सकट चौथ का व्रत प्रथम पूज्य देवता भगवान गणेश को समर्पित है। संकष्टी चतुर्थी का व्रत संतान सुख, वैवाहिक जीवन में खुशहाली, आर्थिक मजबूती के लिए रखा जाता है। इस दिन व्रत रखा जाता है और गणेश जी की पूजा की जाती है। रात में चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है। तो दोस्तों, अब हम बताएंगे इस साल सकट चौथ की तिथि, पूजा विधि और शुभ मुहूर्त। पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की सकट चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी 2024 को सुबह छह बजकर दस मिनट से होगी। वहीं अगले दिन इसका समापन यानी 30 जनवरी 2024 को सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर होगा। ऐसे में इस साल सकट चौथ का व्रत 29 जनवरी 2024 को रखा जाएगा। दोस्तों, हम शुभ मुहूर्त भी बताएंगे। अमृत योग जो कि सर्वोत्तम है, सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। शुभ योग जो कि उत्तम है, सुबह नौ बजकर तैंतालीस मिनट से सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। शाम का मुहूर्त चार बजकर सैंतीस मिनट से शाम सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। और कुछ लोग चंद्रोदय के समय पूजा करते हैं, चंद्र को देख के पूजा करते हैं। उनके लिए माघ माह की संकट चतुर्थी के दिन 29 जनवरी को चंद्रोदय रात नौ बजकर दस मिनट पर होगा। कुछ लोगों के यहाँ दोस्तों चंद्रोदय देख के, चंद्र देख के पूजा नहीं की जाती है, केवल पाटी पर सकट बनाकर वहाँ पर पूजा की जाती है। तिल, गुड़, लड्डू, शकरकंदी रख के पूजा की जाती है। अब दोस्तों हम सकट चौथ की पूजन विधि भी बताएंगे। सकट चौथ के दिन सुबह स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण कर व्रत का संकल्प किया जाता है। इसके बाद भगवान गणेश का पूजन करें और पूजा के दौरान श्री गणेश को तिल, गुड़, लड्डू, दूर्वा और चंदन अर्पित करें। साथ ही भगवान गणेश को मोदक का भोग लगाएं। उसके बाद श्री गणेश जी की स्तुति और मंत्रों का जाप करें। दोस्तों, कहीं-कहीं पर पाटी पर भगवान को बनाया जाता है, गणेश भगवान को बनाया जाता है और उनके ऊपर प्रसाद स्वरूप शकरकंदी, लड्डू, तिल के लड्डू बनाए जाते हैं और बकरा भी बनाकर काटा जाता है। कैसी लगी जानकारी? अगर पसंद आई तो हमारे चैनल panditainchachi को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बोलो गणेश भगवान की जय हो।